हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Rahul Jain insurance Guru. So friends, अब हम बात करेंगे इस सीरीज के अंदर कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी के बारे में कि कॉम्प्रिहेंसिव क्या होता है, कौन सी पॉलिसीज होती हैं और इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें कवर की जाती हैं। साथ में मैं आपको बताऊंगा फ्रेंड्स कि आप कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसीज किस तरीके से कर सकते हो और इसका प्रीमियम किस तरीके से आपका डिसाइड किया जाता है। सो फ्रेंड्स, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे, आप को पता चल जाए कि insurance बिजनेस करने के लिए क्या-क्या चीज़ें किस तरीके से काम की जाती है। सो फ्रेंड्स, अगर आपने इस वीडियो के अंदर अभी तक नहीं समझा है कि insurance बिजनेस कैसे शुरू करना है तो आई बटन पर जाकर आप अभी देख सकते हैं कि आप अपना Insurance Advisory Business कैसे शुरू कर सकते हैं, वो भी विदाउट इन्वेस्टमेंट। सो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं इस वीडियो में कॉम्प्रिहेंसिव प्लान के बारे में कि कॉम्प्रिहेंसिव प्लान कैसे काम करता है, क्या-क्या चीज़ें उसके अंदर कवर की जाती हैं। सो मैं आपको बताता हूँ Two Wheelerinsurance के अंदर कॉम्प्रिहेंसिव प्लान क्या होता है। सो फ्रेंड्स, टू व्हीलर के अंदर कॉम्प्रिहेंसिव प्लान का मतलब है कि फर्स्ट पार्टी insurance, कि मेरे को अपनी गाड़ी का भी insurance चाहिए और मेरी गाड़ी से अगर किसी को हिट हो जाता है, किसी का नुकसान हो जाता है या किसी का मेडिकल इमरजेंसी आ जाती है हिट होने की वजह से, किसी की डेथ हो जाती है, तो उसका भी कवर मेरे को यहाँ पर मिल जाता है। तो यहाँ पर मैंने बताया फर्स्ट पार्टी पॉलिसी बोलते हैं, साथ में इसको कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी बोलते हैं। सो फ्रेंड्स, ये दोनों को एक ही नाम है, मतलब कोई कॉम्प्रिहेंसिव बोले कोई फर्स्ट पार्टी बोले तो दोनों को हम एक ही काउंट करते हैं। इसको हम बोलते हैं ओडी और साथ में यहां पर आता है थर्ड पार्टी। मैं आपको बता रहा हूं कि किस तरीके से फर्स्ट पार्टी पॉलिसी काम करती है। सो आपको यहां से इजीली समझ आ जाएगा। इसको हम बोलते हैं ऑन डैमेज। ऑन डैमेज का मतलब कि आपकी गाड़ी का खुद का लॉस। अब मान लीजिए आपने जो अपना Two Wheelerinsurance लिया है, इसके अंदर एक वर्ड यूज किया जाता है जो कि बहुत फ्रिक्वेंटली यूज किया जाता है, जिसको हम बोलते हैं इंश्योर डिक्लेयर्ड वैल्यू या फिर आईडीवी। इंश्योर डिक्लेयर्ड वैल्यू, अगर मान लीजिए आपकी गाड़ी का मान लेते हैं थर्टी थाउजेंड का आपका इंश्योर डिक्लेयर्ड वैल्यू है, तो आपकी गाड़ी के अगेंस्ट जो तीस हजार रुपए का आपका वैल्यू है, तो अगर आपकी गाड़ी को लॉस हो जाता है, आपकी गाड़ी चोरी हो जाती है, आग लग जाती है, तो कंपनी आपको तीस हजार से ज्यादा अमाउंट नहीं देगी। क्यों? क्योंकि इसका मतलब है इंश्योर डिक्लेयर्ड वैल्यू जो कि आपने डिक्लेयर्ड करी है insurance कंपनी को। अब मान लीजिए आपने आईडीवी तीस हजार ली है अपनी गाड़ी की और कंपनी आपको कहती है कि इसका जो प्रीमियम है हम वो आपसे थ्री हंड्रेड रुपीज चार्ज करेंगे। तो आपसे अगर हम थ्री हंड्रेड रुपीज चार्ज करेंगे ऑन डैमेज प्रीमियम का, तो कंपनी का जो एक्चुअल प्रॉफिट है वो थ्री हंड्रेड ही है, राइट। तो यहाँ पर आपको समझने वाली बात है कि आपने अगर जो third party insurance policy कराई है वो यहाँ पर आपका थ्री हंड्रेड, अ, कंपनी को ही जा रहा है, कंपनी के पास जो है वो थ्री हंड्रेड रुपीज ही जा रहे हैं। अब इसके अलावा यहाँ पर आता है थर्ड पार्टी। थर्ड पार्टी का मतलब जो मैंने आपको बताया कि थर्ड पार्टी लाइबिलिटी होती है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो आप ऊपर जाकर देख सकते हैं आई बटन पर कि थर्ड पार्टी क्या होता है, किस तरीके से काम करता है, कितना प्रीमियम होता है। अब मान लीजिए ये गाड़ी का जो टू व्हीलर है ये आपका, अ, वन वन टेन सी सी का है, तो मैंने आपको बताया था कि सेवन फिफ्टी टू रुपीज़ आपका इसका प्रीमियम होता है, तो सेवन फिफ्टी टू रुपीज़ आपका इसका प्रीमियम आ जाएगा, राइट। सो यहाँ पर आपका प्रीमियम तीन सौ रुपये है, यहाँ पर आपका सेवन फिफ्टी टू है, तो यहाँ पर आपका टोटल ए प्लस बी ये हम मान लेते हैं बी सेक्शन है और ये ए सेक्शन है, राइट। सो ये आपका टोटल बन जाता है 1052। अब ये जो आपका ग्रॉस अमाउंट बना है इसके ऊपर गवर्नमेंट आपसे जीएसटी चार्ज करेगी एट द रेट 18%। आपका जो भी एक्स अमाउंट आता है तो यहाँ पर आपका हो जाएगा एक्स प्लस 1052। अब ये जो भी आपका अमाउंट बनेगा ये आपका फाइनल प्रीमियम है जो आपको पे करना रहेगा, राइट। सो ये होता है आपका फर्स्ट पार्टी पॉलिसी या फिर कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी, जिसके अंदर आपका खुद की गाड़ी का लॉस भी कवर होता है और आपकी गाड़ी से किसी थर्ड पार्टी को भी लायबिलिटी कवर हो जाती है, राइट। सो फ्रेंड्स, ये जो पॉलिसी है Two Wheeler पॉलिसी या फिर कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी, ये नॉर्मली 1 ईयर आपका इसमें ओडी का होता है प्लस 1 ईयर आपका इसमें थर्ड पार्टी का होता है। सो इसको हम यहाँ पर कॉम्प्रिहेंसिव या फिर फर्स्ट पार्टी पॉलिसी बोलते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, अगर कोई भी आपसे कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी की बात करे तो यहाँ पर 1 ईयर ओडी होता है और 1 ईयर थर्ड पार्टी पॉलिसी ये होती है, राइट। सो फ्रेंड्स, इसी तरीके से अब कंपनी का यहाँ पर जैसे मैंने आपको 30,000 आपको आईडीवी बताया था, अब ये पॉलिसी मान लीजिए एचडीएफसी ने करी, ठीक है, जिसके लिए कंपनी ने एचडीएफसी ने आपसे तीन सौ रुपये चार्ज किया था। अब हो सकता है अगर आप ये पॉलिसी आईसीआईसीआई से कराएं तो हो सकता है आईसीआईसीआई बोले कि भाई हमारा जो प्रीमियम है, हमारी जो सर्विसेज है वो ज़्यादा अच्छी हैं, वो ज़्यादा बेटर हैं, तो हम आपसे तीन सौ रुपये नहीं, हम आपसे साढ़े तीन सौ रुपये चार्ज करेंगे। तो आप जब हमारे पोर्टल पे जाएंगे, जब पोर्टल पे आप चेक करेंगे तो आपको जो भी कंपनी की कोटेशन दिखेगी, किसी में यहाँ पर प्रीमियम आपका बेसिक प्रीमियम होगा दो सौ रुपये, किसी में तीन सौ रुपये, किसी में साढ़े तीन सौ रुपये। तो नॉर्मली मेरे से बहुत सारे लोग क्वेश्चंस करते हैं कि सर हमारा प्रीमियम जो हम कोटेशन देख रहे हैं उसमें प्रीमियम में डिफरेंस क्यों आ रहा है, प्रीमियम चेंजेस क्यों है। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, कंपनी अपनी सर्विस के हिसाब से, अपने यहाँ पर चीज़ों के हिसाब से, अपना क्लेम सेटलमेंट के हिसाब से कंपनी अपना प्रीमियम डिसाइड करती है। सो यहाँ पर आपको समझने की ज़रूरत है कि यहाँ पर आपका जो प्रीमियम का डिफरेंस है वो यहाँ पर आपका थर्ड पार्टी की वजह से नहीं है, ऑन डैमेज की वजह से होता है, क्योंकि ये प्रीमियम तो आपका फिक्स्ड है जो कि गवर्नमेंट ने फिक्स किया हुआ है, राइट। सो फ्रेंड्स, ये होता है हमारा कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी। किस तरीके से हम कर रहे हैं वो मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि एक सीरीज चल रही है जिसके अंदर मैं आपको धीरे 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 comprehensive bundle policy, on damage policy या फिर थर्ड पार्टी पॉलिसी, आपको लॉगिन कैसे करना है, आपको इन सब चीज़ों के बारे में आपको इस सीरीज़ के अंदर आपको बताने वाला हूँ। सो फ्रेंड्स, आप ये सीरीज़ कंप्लीट देखिएगा जिससे कि आपको Two Wheeler insurance के बारे में एक्चुअल नॉलेज मिल जाए। और जैसा कि मैंने पहली वीडियो में बताया था, अगर आप ये बिजनेस शुरू करना चाहते हैं सो आप महीने का 10 से पंद्रह हज़ार रुपये ईजिली अर्न कर सकते हैं। वो भी मैं आपको इस सीरीज़ के अंदर एक कमीशन वाले वीडियो के अंदर बताने वाला हूं कि कैसे आप यहां पर अपना ही सारा कुछ सीखने के बाद Two Wheeler insurance policy करके दस पंद्रह हज़ार रुपये इजीली अर्न कर सकते हो। So friends, thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अब हम बात करेंगे अगली वीडियो के अंदर कि बंडल पॉलिसी क्या होती है। फ्रेंड्स, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि आपको इस तरीके की इंश्योरेंस एडवाइजरी की बिजनेस की वीडियोस मिलती रहें। सो फ्रेंड्स, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till the time, thank you so much.